जी बिल्कुल, ए के जी बहुत अच्छे हैं, बस ठीक है, बस आप ही का इंतज़ार था। चलो ठीक है। हाँ तो पहला क्वेश्चन हो गया था बच्चा, फर्स्ट क्वेश्चन हो चुका था कल, आज सेकंड क्वेश्चन होगा। चैप्टर तीन है, एक्सरसाइज नंबर है बेटवा तीन दशमलव तीन, एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री है। क्लास नाइन्थ का एनसीईआरटी मैथमेटिक्स है, हिंदी मीडियम लैंग्वेज होगी, सीबीएसई बोर्ड का पैटर्न सेम टू सेम मिलेगा, कोई क्वेश्चन इधर उधर नहीं होगा। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं क्या है क्वेश्चन। सबसे पहले ये बताओ तुम लोग किताब लिए हो? सभी बचवा के पास एनसीईआरटी किताब है? देखो भैया एनसीईआरटी की किताब लेके आया करो, आपके स्कूल में कॉलेज में कुछ भी लग रहा है उससे नहीं मतलब, आप एनसीईआरटी से पढ़ लोगे, हम गारंटी लेते हैं टॉप करोगे। तुम कोई भी किताब से पढ़ो। देखो एनसीईआरटी में क्या है, तुम्हें छोटे ले मतलब मेन मेन जो है उसमें सब पढ़ा दिया जाएगा, बाकी अभ्यास के लिए आप दूसरी किताबें ले लो, क्योंकि एनसीईआरटी में क्वेश्चन कम दिए गए हैं। आप आत्मा संतुष्ट हो जाएगी कि हाँ मैंने कोर्स ख़त्म कर लिया है, मतलब छूटेगा भी कुछ नहीं, ज़्यादा भी कुछ नहीं पढ़ोगे। बाद में अभ्यास के लिए क्या करो, कोई भी ले लो, मनोहर ले लो, सबसे अच्छी किताब है एनसी मतलब रिवीजन के लिए। हाँ उसको मैंने भी पढ़ा था बचपन में, गुरुजी हमारे पढ़ाते थे, बहुत मारते थे। लेकिन अगर तुम शुरू में मनोहर लेके पढ़ने लगे ना, तो तुम पहला दूसरा चैप्टर में लटके रहोगे, तीसरा में पहुँचोगे नहीं, क्योंकि उसमें इतना क्वेश्चन दिया होता, इतना क्वेश्चन दिया होता ना, तुम खुद ही खोपड़ी पकड़ लोगे, भगवान इतना पढ़ना पड़ेगा तो मर जाएंगे हम। हाँ क्वेश्चन ज़्यादा रहता है उन सभी बुकों में, इसलिए पहले एक बार ख़त्म कर लो, फिर रिवाइज करते रहना। चलिए हृदय पांडे कुछ समझ में आ रहा है? और जो जो किताब नहीं लिया बचवा, बहुत सस्ती मिलती है, ले लेना कहीं से। हाँ एनसीईआरटी सरकारी किताब होती है, हमारा कोई उसमें घूसखोर नहीं है कि हमें कुछ मिलेगा नहीं, उससे हमसे कोई मतलब नहीं है। हाँ कोई भी किताब ले लेना, कोई भी से भी पढ़ो, उससे नहीं मतलब, सिलेबस तो वही है ना भाई, नाइन्थ में सभी हो ना, बस इतने देखो, नाइन्थ में हो बस तुम, कोई भी किताब हो। चलो कह रहा कि अक्षों पर दूरी का उपयुक्त एकक लेकर नीचे सारणी में दिए गए बिंदुओं को तल पर आलेखित कीजिए, तल पर आलेखित कीजिए। भैया का का दिया है पता है तुम्हें? ये दशमलव में भी दिया है, माइनस में भी दिया है, प्लस में भी दिया है, बड़ा खतरनाक स्थिति है। चलो बनाता हूँ। चलो पहले तो ये बना लो, जो मेन क्वेश्चन का पार्ट है इसको मैं इधर साइड में बना देता हूँ। ये क्वेश्चन है मेन, इसकी सारणी यहाँ बना दे रहा हूँ, तुम लोग देख लो। हाँ ये क्वेश्चन है। वैसे किताब तो लिए हो ना सभी, तो मैं क्यों बनाऊँ?
अच्छा बना ही देता हूँ, देख लो, ये बना दे रहा हूँ। ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन का टाइटल फिर से पढ़ देता हूँ, सुन लो। कह रहा कि अक्षों पर दूरी का उपयुक्त एकक लेकर नीचे सारणी में दिए बिंदुओं को तल पर आलेखित कीजिए। अक्षों पर दूरी का उपयुक्त एकक लेकर सारणी में दिए गए बिंदुओं को तल पर आलेखित कीजिए। ठीक है, अब सुनो बच्चा, ए में दुइये ही होते हैं, एक यक्स होते हैं, एक वाई होते हैं, बस तो ये परानी होते हैं। आ, एक दो तीन चार पाँच खाने इसमें होने चाहिए। देखो दो खाना हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, ये पाँच खाना हो गया। ठीक है, समझो ये किताब का क्वेश्चन है जो मैं बना रहा हूँ, ये किताब का क्वेश्चन है। मेन सलूशन इधर होगा इस मैदान में। माइनस दो और आठ है, पहला है माइनस दो आठ, दूसरा है माइनस वन और सेवन, तीसरा का है चाचा जीरो और माइनस वन पॉइंट टू फाइव। सबसे खतरनाक यही है, सबसे खतरनाक ये है। ये वन और थ्री है। तू भी इधर अबे काय को भाग रहा है। ये थ्री और माइनस वन है। बस इन्हीं को क्या करना है, हमें इस चतुर्थांश में दिखाना है। क्या आप लोग कर लोगे? आराधना कुमारी बना सकती हो कि नहीं, पहले ही बताओ। मनोज कुमार, हाँ बना दिया हूँ चाचा, बना दिया हूँ, टेंशन मत लो भाई, ये बन गया। मनोज यादव बन गया, लिख लो, छाप लो, चलो छापो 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 छापो, हाँ छापो, जल्दी जल्दी छापो, देर ना करो, you don't worry. हाँ जिनके पास किताब नहीं है देखो ये बना दिया हूँ, यही बनाना है बस। बाकी तो मैं बोला हूँ दो बार सुन लो, एक बार फिर से सुन लो, एक बार फिर से सुन लो। इसको बनाने के पहले ऊपर लिखना क्या, सुन लो, सुनो, सुन पागल है का एकदम, सुनता का है नहीं, इधर सुनो। क्वेश्चन है अक्षों पर दूरी का उपयुक्त एकक लेकर, एकक मतलब मैं बताऊंगा बाद में, ऐसे लिख लेना एकक। अक्षों पर दूरी का उपयुक्त एकक लेकर सारणी में दिए गए बिंदुओं को तल पर आलेखित कीजिए। ये हिंदी बड़ी खतरनाक है, आलेखित कीजिए मतलब अभी यहाँ रिप्रेजेंट करिए, वही सब होगा बस, समझ रहे हो ना। देखो चलो मैं बनाता हूँ, इसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि दुकान बड़ी लगेगी तभी बनेगा ये, इसलिए मैं ये सब मिटा रहा हूँ, थोड़ा इसमें चौड़ा रहा हूँ ना, जगह थोड़ी बढ़नी चाहिए।
अरे सब मिटा दो, काहे शर्मा रहे हो फिर अब। लो चलो सभी जल्दी से चतुर्थांश बनाओ बेटा, ऐसे तो ऐसे बनाओ लंबा चौड़ा, दिख रहा है ना। चलो बस बस ठीक है, अच्छा जा रहा है। और हाँ इसको बना लो, मैं मिटा भी दूंगा अभी। अभी जब इधर मेरी दुकान बढ़ने लगेगी तो मिटा दूंगा ऊपर वाला, इसलिए उसे बना लो, समझो। इधर साइड में ये कौन है? आयुष तिवारी। बेटा कान में स्पीकर डाल लो तुम, एक ठीक सुना ही पड़ेगा तुम्हें। चलो प्लस वन प्लस टू, हाँ लेकिन एक चीज़ देखो, इसमें y पर जो है भैया वो दशमलव में है, 1.25 है। क्या है? 1.25 है। तो y वाला मान हमें दशमलव में लिखना पड़ेगा। किसमें लिखना पड़ेगा? दशमलव में लिखना पड़ेगा। और यक्स वाला चाहे तो दशमलव में लिखो या ना लिखो, लेकिन y वाला तो लिखना पड़ेगा, मुझे ऐसा लग रहा है। हाँ इसको बनाओ पहले, इतना खींच लो फिर मैं बताता हूँ। चलो थ्री पॉइंट थ्री हम लोग पहुँच गए ना, कहाँ पहुँच गए? थ्री पॉइंट थ्री। इसको इतना बना लो जल्दी से। क्वेश्चन कौन सा था भाई ये? चलो ठीक है, जो भी था जाने दो, हटाओ किनारे करो। चलो बन गया। तो ये plus one plus two plus three, ये प्लस फोर, भाई ये प्लस व्लस इनके साथ है लगेगा, ये अलग नहीं रहेगा। ये प्लस फाइव, ये प्लस सिक्स, ये यक्स अक्ष है, दिख रहा है ना, इधर जगह है, ये अक्ष अक्ष। इसी तरह से इधर साइड में दूसरे अपोजिट में जाओगे, यक्स डैश अक्ष है, इधर जो नंबर आएगा सब माइनस में होगा, ठीक है। ऊपर जाएगा भैया वाई अक्ष होगा, प्लस में होगा बबुआ। अगर तुम यहाँ ध्यान दो तो वाई पर आठ तक जाएगा अधिकतम, कितना जाएगा? आठ तक जाएगा। फिर गड़बड़ा रहा है ये, वाई पर आठ गिनती जाना चाहिए प्लस में। देखो ये सबसे बड़ा वाई पर ही जाना चाहिए प्लस में, तो इसे हमें देखो समझ वमझ के इसको बनाना पड़ेगा, सेटलमेंट करके थोड़ा नीचे करना पड़ेगा भाई, क्योंकि वाई पर हमें आठ गिनती ले जानी है।
यही चीज़ तो गड़बड़ हो जाता है ना बनाने में, समझना पड़ता है। मैंने खुद गड़बड़ यही करा। ऊपर ही ज़्यादा जगह चाहिए, नीचे देखो माइनस में वाई में सिर्फ और सिर्फ 1.25 तक जाएगा बस, ये नीचे कुछ नहीं रहेगा। नहीं यहाँ दिख रहा है ना, नीचे इसकी कोई औकात नहीं है, नीचे इतना ही चाहिए इसे बस, नीचे इतना ही चाहिए, इतने में हो जाएगा। माइनस वन और माइनस टू इतने में ही हो जाएगा, नीचे इससे आगे है ही नहीं। वाई डैश अक्ष ऊपर जाएगा, देखो one two three four five six seven eight, आठ तक तो है ना अधिकतम, ऐसे बनेगा भाई, ठीक है। बादर खान पढ़ाई कर लो बेटा, पढ़ाई कर लो। आनंद कुमार, संडे को, सैटरडे को होता बाबू, रोज नहीं होता है। हाँ, किसी की शादी रोज नहीं होती है, एक का दिन होती है, बारात एक का दिन जाती है। और तुम उस दिन अगर छूट गए तो तुम कहो नहीं हम तो तुम्हारे बारात नहीं जा पाए, चलो फिर शादी करो। तो दोबारा थोड़ी शादी करेगा, एक आफत लेके आया ऐसे ही झेल रहा होगा, दूसरी थोड़ी लाएगा। वही हाल इस टेस्ट की भी है, जो छूट जाता है ना वो कहता है नहीं हम तो आए नहीं टेस्ट में, अब दोबारा टेस्ट लो। चलो हो गया। यहाँ शादी और झेलना और टेस्ट का मतलब इसलिए है कि मुझे कॉपी चेक करना पड़ता है। ये बन गया सभी का, बन गया भैया। मंजू सिंह, समझ उमझ में आ रहा है कि नहीं? प्रियांशु श्रीवास्तव को भी ब्लॉक कर दो भाई, इनको अंजलि शर्मा याद आ रही ज़्यादा, इन्हें ब्लॉक करो तो। एक से एक हराम खोर रहे हैं, इनको पढ़ना वढ़ना है नहीं, नहीं पढ़ना इन्हें, नहीं। देखो इधर ये बन गया ना। पहला देखो बेटा, यहाँ पे यक्स माइनस दो है, वाई आठ है। क्या है? यक्स माइनस दो है, वाई आठ है। तो ये बताओ कैसे बनेगा, जानते हो कि नहीं? कैसे बनेगा जान रहे हो कि नहीं जान रहे हो? देखो इन्हें पाँच पाँच मिनट होल्ड करो, नहीं तो ऐसे करोगे तो आप लोग परेशान रहोगे, क्योंकि ये सुधरने वाले हैं नहीं। इन्हें एक ही बार में पाँच मिनट के लिए होल्ड करो, ये पाँच मिनट ठंडा होके पड़े रहें, पाँच मिनट बाद फिर उठेंगे। चलो, यक्स अक्ष पर माइनस दो, वाई अक्ष पर आठ। तो भैया यक्स अक्ष माइनस कहाँ है?
इधर चलोगे यक्स अक्ष पे प्लस है, इसके अपोजिट चलोगे इधर देखो माइनस है, ये दो मिल गया। वाई अक्ष पे कितना है, आठ है। तो पहला निर्देशांक हमें जो दिखाना है वो दो कामा आठ दिखाना है। क्या दिखाना है, दो कामा आठ दिखाना है। अभी ये परोसने वाली एरिया है, इधर कहीं कुछ भी लिख दें वो ईमानदारी नहीं है। हाँ? जैसे कोई परोजन होता है तो एक जगह सब कुछ इकट्ठा किया जाता है, वहाँ बहुत कुछ गिरता रहता है, हाँ सारा मटेरियल रहता है। तो वैसे इधर ये वो रूम बनाया गया सामान वाला, हाँ, समझो। तो माइनस दो कामा आठ कहाँ होगा बेटा, यक्स पे माइनस दो यहाँ है, वाई पर आठ, आठ चलना है, मतलब एकदम खोपड़ी पे यहाँ, इसके सीधा में ही, यानी यहाँ, यहाँ क्या आएगा माइनस दो कामा आठ। समझ में आया? ये आपका बिंदु होगा माइनस दो कामा आठ। अगर इसे ग्राफ पेपर में बनाओगे तुम लोग तो ज़्यादा मज़ा आएगा, ये ग्राफ पेपर में, हाँ समझ में आया ना? ऐसे सीधा सीधा जाएगा, हाथ से बनाने में थोड़ा इधर उधर हो सकता है। तो ये कितना है, माइनस दो कामा आठ। दूसरा बिंदु क्या है, कोई मुझे बताएगा देखकर, जल्दी बताओ। दूसरा बिंदु क्या है? रोबिन पाल बेटा तुम या तो हिंदी है बोल लो या तो इंग्लिश है बोल लो, शुद्ध बोलो बस, कुछ भी बोलो। दूसरा बिंदु क्या है? अबे बोलता का है नहीं, गधा है वो का एकदम से, हाँ। दूसरा बिंदु क्या है? इसमें जितने दिए गए इन सबको ला ला के इसमें दिखाना है। दूसरा बिंदु क्या है? ये यक्स पे माइनस वन, वाई पे seven, minus one comma seven है, ठीक है। अर्पित ने बताया सबसे पहले, शुभम और प्रतिमा विश्वकर्मा, ठीक है। माइनस वन, ये है माइनस वन भैया यक्स अक्ष पर, वाई सेवन है तो ये सीधा चला जाएगा ऐसे खर, ऐसे ऐसे, माइनस वन कामा सेवन। ए लल्लू दूर रहा बस, माइनस वन कामा सेवन। तीसरा बिंदु क्या है, जरा नज़र गड़ा के बताओ भाई। तीसरा बिंदु क्या है बबुआ, देख तो इधर ना, ये जीरो कामा, ये खतरनाक है, ये डेंजरस है, ये तीसरा का है।
नाब्या किसी को समझाइए मत, ये समझाने वाला ज़माना नहीं है। हाँ, पढ़ लो बच्चा, पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो। हाँ, उन्हें पढ़ लो पढ़ लो कहने से वो नहीं पढ़ते। एक कहावत सुने हो ना, लाते देवता बातें नहीं मानते, उनका चाहिए, समझ रहे हो ना। तो उसमें से कुछ देवता इसमें पढ़ने में भी हमारे जुड़े हैं जिनको ज़रूर चाहिए, बिना चाहे उनका काम नहीं चलने वाला है। देखो तीसरा का क्या है, zero comma minus one point two five. तो भैया यक्स पे तो कोई बढ़ेगा नहीं, जीरो रहेगा। वाई पर जाएगा कितना, वन पॉइंट टू फाइव, यानी एक से थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा। हाँ, वन से थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा। तो वन तो यहाँ है, टू यहाँ है, थ्री यहाँ है, फोर यहाँ है। तो वन कामा टू फाइव मतलब वन पॉइंट माइनस में जाएगा। ओ चच्चा माइनस में जाएगा, माइनस है ना, वो नीचे आएगा, नीचे। ये वन यहाँ है, टू यहाँ है, और ये सब माइनस में है, बड़ा खुश है। तो ये यहाँ कहीं हो जाएगा, यहाँ इनका हम यहीं खींच के लिख देंगे minus one point two five zero comma, ठीक है। ये लिखने के लिए इनको बगल में लिखा हूँ क्योंकि ये लाइन पे तो लिख नहीं सकता हूँ, बाकी इनका जो स्थान है वो बीच में ही है, इनका स्थान पॉइंट पर ही है। ज्योति सिंगरौल समझ में आ रहा है? अंजलि शर्मा, ये तरीका आपका गलत है शर्मा जी, ये अपान वाला तरीका गलत है। नहीं नहीं, रोहित विश्वकर्मा थर्ड रूम से नहीं मतलब है, ये थर्ड रूम में नहीं रहेगा, ये बच्चा इसी लाइन पे ही रहेगा, लेकिन अब लाइन पे तो जिंदा नहीं रह पाएगा ना, किनारे ही जाएगा, लाइन पे लिखा नहीं जा सकता, इसलिए उसको उधर लिखा हूँ, इसको खींच के हम इधर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कहीं भी लिख सकते हैं, बशर्ते मतलब समझो बस, छोड़ो, हो गया ना। व्हाट्सअप यादव, आप जिंदा हैं अभी तक? मुझे तो लग रहा था कि आप निपट गए कल। चलिए ठीक है, ये कुछ खतरनाक प्राणी है भाई, इनसे इसलिए ऐसे बोल रहे हैं, आप लोग टेंशन मत लेना। चलो आ, तीन कामा माइनस वन, ये बताओ थ्री कामा माइनस वन, अब ये कहाँ होगा?
B F N L telecommunication, छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ, वो साथी मरते दम तक। ये बी एफ एन एल का नाम सुन के मुझे याद आता है, पता है क्यों? क्योंकि अभी भी वाई मैक्स और बी फोर एस मैंने लगा के रखा है। बी एफ एन एल का ब्रॉडबैंड घटिया सर्विस देता, चलता भले नहीं, लेकिन रखा हूँ कि अपने देश का मान सम्मान है, इसलिए रखा हूँ। तीन कामा माइनस वन, यक्स पर तीन और वाई पर माइनस वन, तो यक्स पर तीन मतलब प्लस में, हाँ पॉजिटिव है। तो भैया चलो इधर बढ़ो, तीन कदम, पहला कदम, दूसरा कदम और तीसरा कदम। चौथा कदम नहीं रखना, नहीं तोड़ दिया जाएगा, आगे नहीं। वाई पर माइनस वन, माइनस वन चचा ऊपर ना जाएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे माइनस वन यहाँ है, यानी ये कुल मिला करके यहीं कहीं बनेगा तीन कामा माइनस वन। अगर तुम्हें नहीं अच्छा लग रहा तो इसे बिंदी बिंदी कर लो, खुश हो जाओ। चलो समझ में आया? सर जी का पोल सबको बता देते हैं। चलिए ठीक है, पढ़ाई कर लीजिए भैया, डोंट डिस्टर्ब। बताइए ये समझ में आया सबको? ख़त्म हो गया ना? आया समझ में? तो ये ज्योमेट्री बड़ी आसान है, हाँ बहुत सुंदर है, बस थोड़ा एटीट्यूड वाली है, बस इतना समझ लो तुम, बाकी सब ठीक है। चलो स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो। अगर तुम्हें समझ में आ गया तो बड़ा मज़ेदार है, नहीं समझ में आया तब गड़बड़ है। चलिए जल्दी बताइए। और जो लगातार फ़ोन कर रहे हैं जब से क्लास चल रही, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। <laughs> और आगे मैं उन्हें क्या कहूँ। जब भी क्लास शुरू हो जाती, मैं आप लोग से बताऊँ, जो नंबर स्क्रीन पे चलता रहता है ना, कुछ ऐसे आराम खो रहे हैं, वो लगातार फ़ोन करते हैं, लगातार करते हैं, जब तक क्लास शुरू मतलब होके ख़त्म नहीं हो जाती तब तक करते रहते हैं। अभी मैं दिखा दूं, चाहे उठा दूं, खतरनाक आवाज़ में बोलेंगे हेलो। अभी आज तो एक ही बचवा करा था, कह रहा है, मैं बहुत परेशान था उस समय, डिस्टर्ब भी था, कह रहा है हेलो, हम बोले हेलो, हाँ आराम से प्यार से, मेरी आवाज़ तेज़ निकल ही नहीं रही थी। कह रहा आप पढ़ाते हो क्या? मैंने कहा नहीं, तुम्हें कौन कहा मैं पढ़ाता हूँ। कह रहा मैंने वीडियो देखा था यूट्यूब पे। हमने कहा नहीं यार मैं तो खाना बनाता हूँ। कह रहा अच्छा फिर आप खाना बना लेते हो अच्छा सा? हमने कहा हाँ।
उसके बाद फिर उसकी मम्मी भी शायद सुन रही थी, हंसने लगी वो, फिर फ़ोन कट गया, बात बदल गई, कह रहा रॉन्ग नंबर लगा। हमने कहा ठीक है भैया रखो। समझ रहे हो ना? तो ऐसे ऐसी आत्माओं का भी फ़ोन आ जाता है, समझ रहे हो ना? और बादर खान जैसे कुछ नालायक हरामखोर भी पैदा हो जाते हैं कहीं कहीं, तो उनको भी झेलना पड़ता है मुझी को। ये हो गया, मिटा दें? सबको समझ में आया ना? पहले बताओ मुझे समझ में आया? अच्छा ठीक है, इसको देख के आप लोग मुझे एक आप बात और बताओ। अगर मैं कहूँ कि प्लस टू प्लस टू और माइनस का थ्री किस चतुर्थांश में होगा तो बता लोगे कि नहीं? इसमें ज़्यादा क्वेश्चन ही नहीं बनता, मैं पूछूं कहाँ से? किस चतुर्थांश में होगा बताओ। जो लोग पिछली कहानी सोच के हंस रहे हैं उनको बता दूं, ये नई नई माताएं जो बनी है ना, उनके नए नए बच्चे भी पैदा हुए हैं लॉकडाउन में, तो वो सोचती हैं कि चलो हम परेशान हैं, गुरु जी को परेशान कर देते हैं, फ़ोन वो मिला देंगी, सब कुछ वो कर देंगी, बस बचवा से बुलवा देंगी और बगल में सट के सुनती रहेंगी, देखो क्या बोल रहा है। हाँ गुरु जी बड़े समझदार हो गए, उनको पता है ये क्या हो रहा है, समझ रहे हो ना? चलो, किस चतुर्थांश में होगा? रविशंकर कह रहे हैं फोर में होगा, ए के भी कह रहे हैं फोर में होगा। हाँ सही बता रहे हो का तुम लोग? नाभ्या, इसका मतलब सही होगा मुझे लग रहा है। और कोई एनीवन? हाँ अच्छा, यक्स पे टू और वाई पे थ्री, वो भी माइनस में, तो यक्स पर प्लस है मतलब लाइन यही है भैया, लाइन यही है, यक्स पर प्लस है, यानी कि या तो दो में होगा या तो चार में होगा, नहीं या तो एक में होगा या तो चार में होगा। हाँ या तो एक में होगा या तो चार में होगा। तो भैया एक में तो होगा नहीं, क्योंकि एक में वाई प्लस है, तो चार एक ऑप्शन बच रहा है अकेला। हाँ चार में हो जाएगा, ठीक है, ये चार वाले में आएंगे चाचा, प्लस टू और माइनस थ्री। ये सब तुम जान गए हो, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन बनता ही नहीं, मैं कितना पूछूं, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन बनता ही नहीं है। चलो ए भाई सुनो, तुम लोग क्लास को लाइक करो यार बाबू, ऐसे मज़ा नहीं आ रही, ठीक है। रविशंकर काहे को ब्लॉक कर रहे हो ज्योति सिंह रोल को? हाँ ट्रेंडिंग टॉपिक पे कोई बात करे तो उसे होल्ड ना करो। ये ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा है, जो मैंने बोला, अगर कोई उसके बारे में बोल रहा है तो काहे होल्ड कर रहे हो? नहीं होल्ड करो उसे ना।
सभी साथी जल्दी से क्लास को लाइक कर दो भाई, फटाफट कर दो, देर ना करो। हाँ चलो, रॉयल शिवपूजन यदुवंशी, आकाश सरोज, ये चैप्टर ख़त्म होएगा भाई, ख़त्म, ये पूरा पार्ट ही ख़त्म हो गया मुझे लग रहा है। क्यों? 3.3 तक ही ज्योमेट्री था, ये ख़त्म हो गया। अब एक खतरनाक चैप्टर शुरू होगा अपने विकराल रूप के साथ, उसका नाम होगा दो चरों वाला रैखिक समीकरण। दो चरों वाला रैखिक समीकरण, ये पूरा चैप्टर ही खत्म हो गया। देखो सुन लो, जैसे गन्ना पेरने के बाद रस निकलता है ना, हाँ रस निकलता है, उससे गुड़ बनता है, गुड़ के साथ एक ठीक कड़ा कड़ा बनता है, उसका नाम जानते हो कि नहीं? नाम जो भी हो वही मिलने वाला तुम्हें। अब चलो तैयार हो जाओ, मैं इसलिए एग्जाम्पल बता रहा हूँ क्योंकि पढ़े हो, सारा मज़ा ले लिए हो, लेकिन अब वो जो कड़ा कड़ा निकलता है ना गुड़ के साथ, वो बड़ा मज़ेदार होता है, वो मिलने वाला। सुनो इधर लो, चलो लाइन लग जाओ सभी। इसमें जो जो पढ़े हो ना उसका सारांश सब सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे किताब है तो तुम्हारी किताब में N C E R T page 77 में दिया है। हाँ, क्लास नाइन्थ का N C E R T book है, चैप्टर 3 है, ख़त्म हो गया बच्चा जो पूछ रहा है ना कौन चैप्टर है, चैप्टर 3 है, ख़त्म हो गया। पहला क्या है इसमें टॉपिक आपके काम का, कह रहा कि एक तल में एक वस्तु या बिंदु का स्थान निर्धारित करने के लिए दो लांबिक रेखाओं की आवश्यकता होती है, जिसमें एक क्षैतिज होती है तथा एक ऊर्ध्वाधर होती है। अरे चच्चा, या इन्हीं के बारे में तो ये बात कर रहे हैं, नहीं बना दूंगा, ये पुरानी हो गई, किसी पट्टी हटाओ इसे, रुको। पहले मुझे बताओ क्षैतिज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और ऊर्ध्वाधर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, क्योंकि ज़माना इंग्लिश का है। हाँ, how are you and what are you doing के आगे भी इंग्लिश बोलना सीख लो, हम भी कोशिश करेंगे लाइफ में सीख लेंगे अब, समझ रहे हो ना। रुको, जाना नहीं। चिमचा बोलते हैं, नालायक ऐसे ऐसे हैं, इनको मैं क्या कहूँ। चिमचा नहीं बोलते उसको, खोइटा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? खोइटा बोलते हैं। दांत में चपट जाता है ना, दांत टूट जाता है उसके साथ में, लेकिन वो दांत से निकलता नहीं है। पहले जब हम लोग छोटे थे ना, नाना के यहाँ जाते थे, मतलब इतनी मज़ेदार बात है तुम लोग से बताऊँ बहुत हंसोगे। हम लोग छोटे छोटे थे, रात में 12-1 बजे वो बनता था गुड़ भाई, आ, बैल रहते थे। तो पहले सुन लो, मेरी अंदर की आत्मा की आवाज़ है, सुन लो। तो उनको घुमा घुमा के क्या करते थे, मतलब ये मुसीबत आ गई यार, एक से एक परेशान करके रख दिए मुझे। अभी बताते हैं, रुको एक मिनट भाई, रुक जाओ, इतनी अच्छी कहानी बता रहे थे ये, इसको देखो मैं समझा देता हूँ आज। मिस्टर पढ़ाते टाइम डिस्टर्ब ना किया करो, ठीक है। हाँ।
हाँ तो सुनो पहले, आ, कहानी बाद में बताऊंगा, ये डिस्टर्ब कर दिया ना लायक, जाने दो, कहानी बाद में बताऊंगा, पहले इधर सुनो, मतलब वाला मूड खराब कर दिया, जाने दो। हाँ तो पहला लाइन क्या कह रहा था? कह रहा था कि एक तल में वस्तु या बिंदु का स्थान निर्धारित करने के लिए लांबिक रेखाओं की आवश्यकता होती है, जिसमें एक क्षैतिज होती है और दूसरी ऊर्ध्वाधर होती है। तो इसी लांबिक रेखाओं की आवश्यकता होती है जो मैंने खींचा है। ये बच्चा क्षैतिज है, ये क्या है? ये क्षैतिज है जिसे हॉरिजॉन्टल बोलते हैं, और ये ऊर्ध्वाधर है। इधर को क्या है? ये ऊर्ध्वाधर है, मतलब जिसे लंबवत भी बोलते हैं, समझ रहे हो? ऊर्ध्वाधर बड़ा खतरनाक लिखा जाता है, मुझे आता थोड़ा कम है, ऐसे कुछ लिखते हैं, ऐसे ऐसे होता है ना ऊर्ध्वाधर, ये ठीक है, आया समझ में? दूसरा पॉइंट क्या वो भी सुन लो, अभी कहानी बताऊंगा मैं ज़रूर, बिना कहानी बताए मैं जाऊंगा नहीं, चाहे दसें लोग सुनेंगे, जाना नहीं, अभी वो कहानी सुनाऊंगा ज़रूर। सुनो, कौन नालायक इधर आएगा, बारिश भी होने लगी मुझे लग रहा है। अगला कह रहा तल को कार्तीय या निर्देशांक तल कहा जाता है, रेखाओं को निर्देशांक अक्ष कहा जाता है। समझ रहे हो चचा? तल को कार्तीय या निर्देशांक तल कहा जाता है। इसको क्या बोलते हैं? कार्तीय तल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कार्तीय तल बोलते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ, ऐसे पढ़ते हैं। देखो कुछ नाम गाम तो पता होना चाहिए ना। जैसे मैंने कहा कि भैया दो कामा पाँच को अब हमारी आत्मा अंदर से कह रही कि इसमें दिखाना है, लेकिन इसका नाम क्या है? क्या ये बोलोगे क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखा पे दिखाओ? हाँ, अगर ऐसे बोलोगे तो कोनो ऐसे बना के दिखा देगा, तो हम नाम जान जाएंगे तो समझ जाएंगे। ये पूरी जो बाउंड्री घेरा है ना, ये पूरा क्या है? कार्तीय तल है। कार्तीय तल या निर्देशांक तल है, पूरी जितनी कहानी हो रही है। बात समझ में आ रहा है? यानी हम कह सकते हैं दो कामा पाँच को कार्तीय तल में दिखाइए, तो कार्तीय तल, ये पूरी जितनी कहानी होती है कार्तीय तल है, या इसे निर्देशांक तल भी कहा जाता है। अगला है क्षैतिज रेखा को यक्ष अक्ष और ऊर्ध्वाधर रेखा को वाई अक्ष कहा जाता है। क्षैतिज रेखा को यक्ष अक्ष, यानी ये जो ऐसे जा रही है, और ऊर्ध्वाधर रेखा को वाई अक्ष कहा जाता है। लेकिन इसमें एक चीज़ नहीं बता रही है चचा कि इसके आगे वाली को तो यक्ष अक्ष कहते हैं, पीछे की पूंछ को यक्ष डैश अक्ष कहते हैं। वैसे ऊपर को वाई अक्ष कहते हैं, नीचे इनकी जो ग्राउंड वाला है ना उसे वाई डैश कहते हैं।
ठीक है। अनन्या झा प्लेलिस्ट में है, देख लो बाबू, ठीक है। इसके पीछे का वीडियो प्लेलिस्ट में है, 32 video है, ये 33 नंबर क्लास है, देख लेना अगर तो बेहतर समझ में आएगा। हम्म अगला क्या है ये भी समझ लो। निर्देशांक अक्ष को चार भागों में बांट देते हैं जिन्हें चतुर्थांश कहा जाता है। पहले भी तुम्हें बताया हूँ, पहला चतुर्थांश, दूसरा का, तीसरा का, चौथा ना। अक्षों के प्रतिच्छेद बिंदु को मूल बिंदु कहा जाता है। अरे ए चचा, मूल बिंदु यही है ये, जहाँ पर दोनों एक दूसरे को काट रही हैं, एक दूसरे पे सट रही, वही क्या है, मूल बिंदु है, जिसे ओरिजिन बोलते हैं इंग्लिश में। वाई अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को उसका यक्ष निर्देशांक या भुज कहा जाता है। साथ ही यक्ष अक्ष से बिंदु की दूरी को वाई निर्देशांक या कोटि कहा जाता है। समझ रहे हो ना? हाँ समझ रहे हो ना? हम्म वाई अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को उसका यक्ष निर्देशांक कहा जाता है। जैसे मैं तुमसे पूछूं कि चचा हो इसी में बताया दो दो कामा पाँच में, इसमें वाई अक्ष का निर्देशांक कौन होगा बताओ? ए हाय बाय नहीं, पहले उत्तर बताओ, इधर बताओ, इसमें वाई अक्ष का निर्देशांक क्या होगा? दो कामा पाँच में वाई अक्ष का निर्देशांक क्या होगा? अब इसमें भी शर्मा रहे हो तो मैं क्या करूं? पानी बरस रहा है बहुत तेज से, पता नहीं कौन हरामखोर हंस रहा है। हाँ मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सब्जी नहीं लाया आज, दूध भी नहीं आया होगा, हाँ कुछ खाने पीने को भी नहीं मिलेगा। बारिश में रात में भीगना आसान नहीं है क्योंकि तबीयत पहले से जवाब दे रही है। दो बार भीगा हूँ नालायकों के साथ में, तीसरी बार नहीं। मैंने कुछ पूछा था तुमसे, हाँ मैंने पूछा था वाई अक्ष का निर्देशांक। देखो बेटा ये यक्स का है, ये वाई का है, ये तो सही है, लेकिन वाई अक्ष का निर्देशांक पूछेंगे तो यक्स का मान होगा। जो पाँच बता रहा सबका गलत है, जितना पाँच बताया सबका गलत है। अभी अभी मैं तुमसे बोला ना कि वाई अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को उसका यक्स निर्देशांक कहते हैं। हाँ एक मिनट फिर से समझ लेने दो मुझे भी, तुम भी समझ लो। वाई अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को, यानी वाई अक्ष कहाँ है, यहाँ है, यहाँ से किसी बिंदु की दूरी को उसका यक्स निर्देशांक कहते हैं, यानी इधर जितना बढ़ेगा जिस टाइप में, समझ रहे हो ना? हम्म नहीं समझ में आया? ये थोड़ा सा उल्टा टाइप का है ना, एक बार हम लोग फिर से पढ़ेंगे, जब तक समझ नहीं जाएंगे तब तक नहीं छोड़ेंगे इसे। फिर से समझ लो, ये समझने वाला है, थोड़ा उल्टा है, एक बार समझ लो, थोड़ा उल्टा है ये, समझ लो फिर से। कह रहा वाई अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को उसका यक्स निर्देशांक या भुज कहा जाता है। मैंने क्या पूछा था क्वेश्चन? यक्स निर्देशांक पूछा था ना, और यक्स अक्ष से बिंदु की दूरी को वाई निर्देशांक या कोटि कहा जाता है, यानी उसका उल्टा लिखा जाता है, बस तुम इतना जान लो। अगर यक्स निर्देशांक पूछा जाए तो वाई वाले स्थान का मान उसका उत्तर होगा, समझ रहे हो? अगर वाई निर्देशांक पूछा जाए तो यक्स वाले स्थान का उसका मान होगा, समझ रहे हो ना? बात समझ में आ, आया कि नहीं आया? आ, देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। भाई तो चल ही नहीं रहा है, इसके कौन बीमारी आ गई? यक्स निर्देशांक पूछा जाएगा तो ये दो होगा, सॉरी दो नहीं पाँच होगा। अगर वाई निर्देशांक पूछा जाएगा तो दो होगा। समझ में आया? उसका जस्ट उल्टा होता है। कॉल मी डैड, इंग्लिश में भी बोलिए। ए बेटा डैड, तुम यहाँ से निकल लो, तो निकल लो यहाँ से। चलो आगे सुनो। यदि एक बिंदु का भुज यक्स हो और कोटि वाई हो तो यक्स वाई को बिंदु का निर्देशांक कहा जाता है। अब तक जो हम लोग पढ़ते आए हैं ना, हाँ, अब तक जो हम लोग पढ़ते आए हैं, तीन है, पाँच है, हाँ, सात है, छः है, जो भी है, इसे बोलते क्या है? इसे क्या बोलते हैं? इसे निर्देशांक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? निर्देशांक। समझ में आया ना? आगे देखो, आगे कह रहा है यक्स अक्ष पर एक बिंदु के निर्देशांक यक्स कामा जीरो के रूप में होते हैं और वाई अक्ष पर बिंदु के निर्देशांक जीरो कामा वाई के रूप में होते हैं। मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो जीरो होते हैं। हाँ, एक चीज़ यहाँ समझ लो, थके हुए लग रहे हैं, वो तो हम नहीं थके, शरीर थकी है। देखो इधर, हाँ ये सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, इसी पे मैं ख़त्म भी करूँगा।
जो मूल बिंदु का निर्देशांक है वो हमेशा जीरो जीरो होता है, याद रखना बस। ये पूछा भी जा सकता है आपकी परीक्षाओं में कि मूल बिंदु का निर्देशांक क्या है, जीरो कामा जीरो। क्या है? जीरो कामा जीरो है, ठीक है बच्चा। मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो कामा जीरो होता है, ऑरिजिन का निर्देशांक जीरो कामा जीरो होता है। आप ऐसे समझ लो, कोई इंसान चाहे बहुत बड़ा प्रधानमंत्री बन जाए, चाहे बहुत बड़ा नेता बन जाए, बहुत बड़ा अधिकारी बन जाए, पहले वो जीरो ही होता है, उसके बाद ही कुछ बनता है। समझ रहे हो ना? ये मैं अपने आपके भौतिक जीवन से संबंधित करके बता रहा हूँ। बाकी यहाँ का मतलब क्या है? यहाँ का मतलब ये है कि एक ऐसे चौराहा है, यहीं से चारों तरफ को रास्ता गई है, एक इधर को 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 गई है, लेकिन इन सब की शुरुआत यहीं से होती है। तो इस पर ये सब क्या होते हैं? जीरो होते हैं। क्या होते हैं? जीरो होते हैं। जैसे कहते हैं घर की मुर्गी साग बराबर या दाल बराबर, पता नहीं क्या सही है। हाँ, समझ रहे हो ना भाई? इंग्लिश में इम्पोर्टेंट वर्ड बोल तो रहा हूँ। जैसे मूल बिंदु को ओरिजिन बोलते हैं, हाँ, इसे कोऑर्डिनेट बोलते हैं, हाँ, कोऑर्डिनेट बोलते हैं निर्देशांक को, हाँ, निर्देशांक ज्यामिति को कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बोलते हैं। और इसमें कौन सा मूल पॉइंट है, ये है। समझ में आया? तो यही सब बातें थी छोटी मोटी, आप लोग पढ़ गए, चैप्टर हो गया ख़त्म निर्देशांक ज्यामिति। इससे ज़्यादा पढ़ना है लंबा चौड़ा तो कक्षा दस में पढ़ना पड़ेगा। बच्चा साइंस की क्लास दोपहर तीन बजे से चल रही है, आप लोग दुआ करिए अगर तबीयत वगैरह ठीक रही तो शाम तीन बजे से रोज़ आपको साइंस का क्लास मिलेगा, पक्का मिलेगा, डोंट वरी। हाँ, और पीडीएफ फाइल बहुत जल्दी मिल जाएगा। बड़ा आलसी टाइप का हो गया हूँ मैं, लिखना पड़ता है, बहुत मेहनत करना पड़ता है, हाँ, लेकिन थोड़ा टाइम लग जा रहा है। करण मीना काहे कोई कुत्ता बिल्ली भेज रहा है भाई? हाँ चलो फिर बंद करा जाए। अनीता किशोर, BASIC_MATH इजी है या स्टैंडर्ड? ये तुम्हारा सवाल ही नहीं समझ में आ रहा मुझे, तो मैं क्या कहूँ। देखो जो बच्चे आ, क्लास टाइम पे नहीं देख पाते हैं वो बाद में भी देख सकते हैं ना भाई, क्लास तो रहता है ना, हाँ क्लास तो चैनल पे पड़ा रहता है, आप देख सकते हो बाद में भी, ठीक है, समझ रहे हो ना। हाँ तो सभी साथी से बस एक ही आग्रह होगी, रिक्वेस्ट होगा, निवेदन होगा कि आप लोग क्लास को लाइक करिए ज़्यादा से ज़्यादा सभी, और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, ठीक है। दोस्तों में ज़रूर शेयर करें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसका लाभ मिल सके और वो पढ़ सकें, ठीक है भैया। दीपू यादव, आयुष, शोभा, हंसिका सरोज, रोशन, ज्योति सिंगरौल, आराधना, सृष्टि सोनकर, अभिषेक कुमार और दयान अहमद, विपिन कुमार।
चलो ठीक है, फिर बंद करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। रात के नौ बजे से देखो BASIC_MATH का कुछ मिल जाए तो अच्छा है, वैसे तबीयत बहुत अच्छी नहीं है तो कंफर्म नहीं है कि रात नौ बजे क्लास चलेगी, लेकिन चलना चाहिए वैसे। आ, बारिश वारिश भी हो रही है अभी। देखो हमारे दोस्त इसीलिए आए थे बुलाने कि भैया सामान लाना है, आप चलोगे या ना चलोगे या कहाँ से कैसे क्या करना है, वो पूछने आए थे, लेकिन क्लास चल रही थी, मैंने भगा दिया क्योंकि मेरे दिमाग में चिमटा खुमटा वाली बात थी। कहानी भी नहीं बताया उसी वजह से, देखो भूल गया ना, जाने दो कभी बताऊंगा बाद में, कहानी छोड़ो। आप लोग फटाफट सभी बच्चे क्लास को लाइक और शेयर कर दो बाबू, ठीक है? फटाफट लाइक और शेयर कर दो। अगली क्लास के लिए इंतजार करिएगा। वैसे क्लास नाइन्थ का मैथ हर शाम सात बजे से, साइंस शाम तीन बजे से, BASIC_MATH रात के नौ बजे से होता है। कुछ ना कुछ मिलेगा ज़रूर, जब तक दम में दम है। हाँ, रात नौ बजे मिलेगा कुछ ना कुछ। आ, बाकी कक्षा दस का गणित दोपहर दो बजे से, कक्षा दस का गणित दोपहर।